कर दोस्तों नमस्कार मेरे यूटूब चैनल पर आपका स्कतों हम बोया माइक M1 का अन्बोक्शिंग करने जा रहे हैं तो चलिए दोस्तों मेरे साथ हेलो गाइस हमने बोया माइक M1 फ्लिप कार्ट से प्रचेस किया था जिसमें हमको 775 रुपया पे करना पड़ा तो चलिए दोस्तों हम टाइम आपका बेश्ट ना करते हुए हम इस कॉरियर को अन्बोक्शिंग करते हैं कि हमें क्या-क्या मिला था तो हेलो गाइस यह रहा आपका बोया माइक निकल रहा है सबसे पहले चलिए गाइस देखते हैं यह क्या है दोस्तों इसको हम देखते हैं इसमें क्या है तो दोस्तों यह फिलिप कार्ट का बिल है जो हमको मिला है अन्बोक्शिंग करने पर इसमें भी साथ सो पचातर रुप्या रेट दिखाया है कि इसको हम साइट रखते हैं और देखते हैं इस पॉक्स में और क्या-क्या है यह आपका बोया माइक यह मौन तो दोस्तों इसको ध्यान देने वरी बात है यह की वार कोड़ दीख रहा है आपको इसको हम स्कैन कर सकते हैं यह पता करने के लिए यह अपड़ कोड़ से हम चैकर सकते हैं चैन करके यह बया माइक बागे मैं सही है यह नहीं तो चलिया दोस्तों चलते हैं इसमें देखते हैं कि क्या-क्या मिला है आपको इसमें फिक्ट्वेंसी है ती तालिस गिजाट और 18 गिजाट पस्टिंगर नौइस आपको साब साब दीक रहे हैं दोस्तों इसमें हम टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं हेलो गैश यह आपको दीक रहा वरट्यार पाउट जो डोओं को look करने पर हमको मीला 有 जिससे हमें सब माइक करना के मीरे सहर्व है और यह मेरियले काड़् है हमें किस तरह से हमें यूज़ करना हो इसको हम साइड कर ते हैं है देखते हैं यह रहा दोस्तों आपका बोया माइक का लोग को उसका केरी बैक पाउच इसमें अपना बोया माइक है तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसमें और क्या क्या है यह रहा दोस्तों आपका बोया माइक जो 20 लंबा है इससे हमारा हम स्टेज सो भी कर सकते हैं और दोस देखते हैं इसमें क्या है तो दोस्तों इसमें पाउज है इसमें इसमें देखते हैं दोस्तों क्या है दोस्तों ये जेग दिख रहे हैं इसको हम इंप्लिफायर में लगा सकते हैं जब इस्टेश करते रहते हैं तो और ये जेग जिसको हम स्मार्टफोन में फ्लग करते हैं को या Rs. HT camera में जिससे हमारा माइक अच्छे से work करेगा और दोस्तों इसका जो यह देख रहा हैं आपको वया माइक का इसमें लिए स्विच दिख रहा है इसमें जैसे हम यह अ में स्मार्टि पोन से हम ईद डिकोडिंग करने तो नीच रहे गा और DSLR camera से अब जब करेंगे तो इसका switch को हम उपर कर दीगे और इसमें दोस्तों बैटरी है तो चलिए दोस्तों हम इसको खोल के दिखाते हैं आपको दीग रहा होगा दोस्तों यह बैटरी है और यह जो दीग रहा है यह दोनों साइड मेटल का यह मेटल का है और यह प्लग करने के लिए हम इसको pocket में रख सकते हैं ताकि अपना यह ताकि हमें अच्छे से असानी से हमें recording करने में असानी हो तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं यह रहा दोस्तों बोया माइक यह पूरा मेटल का है और यह वाला जो हिसा है यह रबड का है यह वाला हिसा रबड का है और यह पूरा मेटल का है जिसको हम कॉलर में क्लिप करके लगा के अच्छा वाइस रिकोर्डिंग कर सक तो यह काफी बहुत लंबा है इसे हम बहुत दूर तक भी हम रिकॉर्डिंग कर सकते हैं दोस्तों और दोस्तों यह एर जो हावा को कंट्रोल करता है और आसपास के नौइस को भी कम करता है तो यह अच्छा है इसके लिए और इसी में स्पीकर लगा है जो हमारे आवाज को अच्छे तरिकेस रिकॉर्डिंग करता है दोस्तों तो चलिए दोस्तों हम इसको हम एक टेस्ट लेजते हैं कि इसका आवाज हमें कैसा सुना जीता है चलिए दोस्तों इसको हम अपने केमरे में अपना स्मार्ट प्रोन का जो अभी वीडियो बना रहे हैं उसमें हम लग अब आप अवाज सुन रहे हैं ब्योंआ है रहे हैं मेरा आवाज पहले से भीतर आ तो दोस्तों मेरा अगर विडियो अन्बोक्सिंग रिवियो अगर अच्छा आप लोग को अच्छा लगा होगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा सजेस्टन है कि अगर कोई यूट्यूबर अपना वाज को बढ़ियां ओडियंस को सुनाना चाहता है तो मेरे चैनल को कोई नया वीवर्स देख रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कोमेंट करें और सेयर करें धन्यवाद जय है